तो शुरू करते हैं Animetime का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि वो जो मेंगशान रहता है वो सीधा आंटी जिन से बोलता है कि यहाँ पर एक लिंगडोंग करके बंदा आया हुआ है और मुझे उसे यहाँ से लेकर जाना है, क्योंकि उसने मेरे अंडर में काम करने वाले काओ यिंग वगैरह को बुरी तरह से पीटा था। अब जब लिंगडोंग भी सुनता है तो वो बोलता है कि मैं जा तो नहीं सकता, तो ये भी उधर की तरफ मूव करने लगता है। अब आगे इधर मेंगशान कहता है कि आंटी जिन मैं आपको पाँच मिनट दे रहा हूँ, अगर वो बंदा बाहर नहीं आया फिर मुझे मत बोलिएगा। बगल में खड़ा किंग गांग ये भी चुपचाप देख रहा था। अब इस समय नाइन टेल ट्राइब के जो भी एल्डर्स थे सभी का चेहरा बन चुका था। जहां मेंगशान लिंगडोंग को ढूंढ रहा था, वहीं जो किंग गांग था वो किंगजिन को ढूंढ रहा था। उस लड़की से शायद इसको थोड़ा प्यार तो नहीं बोलेंगे, पर शायद अपने डिजायर्स पूरे करने थे। तभी अचानक से इन सभी लोगों के सामने आंटी जिन को पार करता हुआ एक बंदा प्रकट होता है। ये अपना लिंगडोंग था। ये कहता है कि मेरे प्यारे भाई, आप बीस्ट, बीस्ट वॉर रीजन में काफी जाने माने इंसान हो और वुमेन्स का ये ग्रुप है, इन्हें आप क्यों परेशान कर रहे हो? तो बात कुछ ऐसी है कि आंटी जिन वगैरह तो यहाँ पर हैं, पर यहाँ पर जेंट्स जो हैं इस क्लैन में काफी कम है, क्योंकि बहुत पहले बीस्ट वॉर रीजन में ही कुछ लोगों ने आंटी जिन के पति वगैरह मतलब इंसानों को मार दिया था। मेंगशान और किंग गांग दोनों देखते हैं लिंगडोंग को और कहते हैं अच्छा तो तुम वही लिंगडोंग हो। मेंगशान कहता है कि हमारे बीस्ट वॉर रीजन में कुछ ह्यूमंस हैं, पर वो इतना एरोगेंट एक्ट करते नहीं है। और ये कहता है कि ब्लड पाइथन सिटी का मुझसे नाता है, तो तुम्हें अब मेरे साथ चलना पड़ेगा। ये सुनकर के लिंगडोंग कहता है कि I am sorry, मेरा कोई इरादा यहाँ से जाने का है नहीं। ये सुनकर के मेंगशान कहता है तुम ये डिसाइड भी नहीं कर सकते, तुम्हें क्या लगता है कि हम ब्लड पाइथन सिटी से कमजोर हैं? काओ यिंग मेरे सामने कुछ नहीं है। अब लिंगडोंग समझ जाता है, ये भी अपने ग्रीन ऑरा को रिलीज करता है और कहता लगता है तुम ऐसे मानोगे नहीं। हालांकि आर्मी इनकी काफी ज्यादा थी, पर लिंगडोंग जानता था कुछ भी हो जाए मैं इन्हें छोड़ूंगा तो नहीं। इधर आंटी जिन लिंगडोंग को शांत करने की कोशिश करती हैं, क्योंकि इनको मालूम था कि बैटल अब काफी मुश्किल होने वाला है लिंगडोंग के लिए भी जीतना, क्योंकि यहाँ पर मेंगशान की एक बड़ी आर्मी आई हुई थी और साथ में किन गांग भी था। मेंगशान आदेश देता है और इसके कुछ मा-, मेटल माउंटेन गार्ड्स लिंगडोंग की तरफ बढ़ते हैं। बगल में खड़ा किंग गांग ये देखना चाहता था कि ये बंदा लिंगडोंग ये कितना पावरफुल है, तो ये कुछ नहीं कर रहा था। बैटल शुरू होने वाला ही था, पर अचानक से आंटी जिन वगैरह या जो भी हो ये दूर में धूल उड़ते हुए देखते हैं। ऐसा लग रहा था कोई बड़ी सी आर्मी इन्हीं के डायरेक्शन में मूव कर रही थी और ये आर्मी जो थी सभी ब्लैक कलर के दिख रहे थे। एक ब्लैक तूफान मानो इधर ही बढ़ रहा हो। नाइन टेल ट्राइब के लोग काफी, काफी ज्यादा शॉक्ड थे, क्योंकि नाइन टेल ट्राइब एक चीज तो समझ गए थे कि वो जो लोग आ रहे थे वो बहुत ज्यादा पावरफुल हैं। इवन शायद ये मेंगशान या किंग गांग उसके सामने कमजोर पड़ जाए। और दूर से इन्हें झंडे दिखते हैं, उस पर एक ही चीज लिखा हुआ था, यान। मेंगशान और किंग गांग भी पहचान जाते हैं कि ये टाइगर डिवोरिंग आर्मी के जनरल यान है। इनके चेहरे पर भी एक डर हो जाता है। किंग गांग को तो अच्छे से पता था, इनका जो डीप लाइटनिंग माउंटेन है ये एक दो बार टाइगर डिवोरिंग आर्मी से फाइट किया था और टाइगर, टाइगर डिवोरिंग आर्मी ने इन्हें अच्छा खासा पीटा भी था। किंग गांग भी कहता है वो रूथलेस बंदा, वो यहाँ पर क्या करने आ रहा है। अब किंग गांग को लगता है शायद वो भी लिंगडोंग को ही मारने आ रहा होगा। सभी को मालूम था इस एरिया में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट जो है वो टाइगर डिवोरिंग आर्मी ही है। नाइन टेल ट्राइब वाले डरने लगते हैं कि क्या इनका ये जो जगह है खून की नदियों से बह जाएगा। लिंगडोंग भी हैरान था उस डायरेक्शन में देख करके। ये जो भी लोग थे सच में काफी पावरफुल थे। टाइगर डिवोरिंग आर्मी काफी रूथलेस दिख रहे थे ये लोग।
बिल्कुल भी इनके चेहरे पर इमोशन था नहीं और इनका लीडर एक मेटल टावर के समान इसकी बॉडी थी और ये काफी फियर्स दिख रहा था। लिंगडोंग भी दूर से आ रहे इस मेटल टावर फिगर को देख रहा था। नॉर्मली ये काम रहता है, पर इस बार ये भी थोड़ा सा विचलित सा हो जाता है। आर्मी इनकी आंखें रुक जाती है और इनके जो लीडर थे वो काफी तेजी से अब इसी डायरेक्शन में बढ़ रहे थे। मेंगशान इन्हें देखकर स्माइल देता और कुछ बोलने ही वाला था, पर ये जो बंदा था ये मेंगशान की तरफ देख ही नहीं रहा था, बल्कि ये लिंगडोंग की तरफ बढ़ रहा था। मेटल टावर फिगर फाइनली आकर के लिंगडोंग के सामने रुक जाता है। अब यहाँ पर तो मैं भी थोड़ा इमोशनल हो गया हूँ। लिंगडोंग की नजरें इस फेरोसियस टाइगर रूपी इंसान से मिलती है। इवन लिंगडोंग इस बंदे के सामने शायद इसके पैर के बराबर भी नहीं था। और लोग हैरान तब हो जाते हैं जब ये टाइगर अचानक से लिंगडोंग के सामने अपना मत्था टेकने लगता है और ये बिग ब्रदर कहता है। यहाँ पर सभी लोग हैरान हो जाते हैं। लिंगडोंग इसे उठाता है और कहता है काफी लंबा समय हो गया, तुम काफी ग्रो कर गए हो, फाइनली तुम मुझे मिल ही गए। जो भी लोग यहाँ पर थे सभी शांत हो गए थे, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पर एक चीज सुन करके ये हैरान थे कि ये जो बंदा था अपने जनरल यान, ये लिंगडोंग को बिग ब्रदर बोल रहे हैं और जनरल यान जो कि काफी फियर्स हैं लिंगडोंग के सामने नील डाउन हो चुके थे। आंटी जिन कहती है बिग ब्रदर मतलब यही है तुम्हारा वो भाई जिसे तुम ढूंढ रहे थे। जिन किंग जो कि छिपी हुई थी वो भी इस सीन को देखकर अब थोड़ा थोड़ा समझने लगी थी। लोग इस बात पर हैरान थे कि ये जो अपने जनरल यान है काफी फियर्स माने जाते हैं, पर लिंगडोंग के सामने ये काफी दयालु दिख रहे हैं, काफी जेंटल दिख रहे हैं। दोनों की आंखें नम थी, लिंगडोंग की भी और जनरल यान की भी। लिंगडोंग देखता है और कहता है कि जाओ यान तुम्हारे शरीर शरीर पर कई सारे घाव हैं। लिंगडोंग भी जानता था जब ये जाओ यान अकेले घूमा है तो ये ज्यादा ही स्ट्रांग हो गया है, शायद इसने इस दौरान कुछ टफ बैटल भी लड़े होंगे। जाओ यान कहता है मैं आपसे बताता हूँ जो पूरी कहानियां हुई हैं, पर उसके पहले मुझे कुछ सेटल करना है। और ये तुरंत ही मेंगशान की तरफ देखता है। मेंगशान डर जाता है। जाओयान की आंखें फिर से एक फियर्स टाइगर के समान हो चुकी थी और ये कहता है कि मैंने तुम्हें बोला था कि तुम्हें वहां पर जाना नहीं है नाइनटेल ट्राइब, फिर भी तुम यहाँ पर आए, मतलब तुम मरना चाहते हो। मेंगशान कहता है कि ब्रदर फ्लेम ये बस एक मिसअंडरस्टैंडिंग है। जाओयान कहता है मिसअंडरस्टैंडिंग, ये हंसता है, पर जो भी हो अब तुम्हें मरना पड़ेगा। मेंगशान अब इसका चेहरा उतर चुका था, ये जानता था कि अब इसे बैटल तो करना ही है, तो ये अपने युवान पावर को रिलीज करता है। जायोयान इसे एक खतरनाक क्लॉ अटैक मारता है। मेंगशान ट्राई करता है पर फिर भी ये जाके जमीन पे टकराता है। मेंगशान की टीम आगे बढ़ने को देखती पर कई सारे ये जो ब्लैक आर्मी थी टाइगर्स की, इनको पीछे हटाने लगती है। चारों तरफ बस खून ही खून की होलियां होलियां खेली जा रही थी। जायोयान फिर से एक बार गायब होता है। मेंगशान अब पीछे भागता है पर अचानक से एक black giant tiger claw attack space को चीरते हुए सीधा इसके हाथों की तरफ पड़ता है और लगातार उठा के अब जायोयान इसको दीवार पर दे मारता था और इसके बॉडी से ही जमीन पर एक काफी बड़ा गड्ढा कर देता है जायोयान। वॉयलेंस के मामले में ये शायद लिंगडोंग से भी ऊपर आता था और एक दो मूव में ही ये मेंगशान मारा जाता है। लिंगडोंग भी अब सरप्राइज था, शायद जायोयान का जो स्ट्रेंथ है वो एडवांस डेथ स्टेज पर है, पर ये परफेक्ट लाइफ डेथ स्टेज के बंदों को भी मार सकता था। अब उसके बाद जायोयान किन गांग की तरफ देखता है और कहता है तुम क्यों नहीं जा रहे हो, अब से ये नाइन टेल विलेज मेरे प्रोटेक्शन में है, जो भी यहाँ पर चंदा मांगने आएगा सभी मारे जाएंगे। किंगांग कुछ बोलने को सोचता है पर जाओयान की लाल आंखों को देखकर इसकी जबान ही नहीं खुलती है और यहाँ से ये भाग जाता है। और फिर से जाओयान पहले जैसा हो जाता है, एकदम नॉर्मल। आंटी जिन हैरान थी, ये बंदा एक समय में इतना फियर्स और दूसरे समय में लिंगडोंग के सामने एकदम नॉर्मल। सभी लोग जब चले जाते हैं तो नाइन टेल ट्राइब वाले हैरान थे और वही बात बोल रहे थे कि मुझे लगा नहीं था कि ब्रदर लिंगडोंग का भाई जो होंगे वो सच में जनरल लियान होंगे और वो भी छोटे भाई। फिर आंटी जिन को ये भी पता चल गया रहता है कि लिंगडोंग का एक और भाई है और वो तो सेलेस्टियल डेमन मार्टिन ट्राइब का है। इनके तो पैरों तले जमीन खिसक जाती है। अब इधर लिंगडोंग और जाओयान बातें करते हैं कि एक साल के दौरान क्या हुआ है इनके साथ, कि जब ये यहाँ पर आया था तो इसे किसी एक एल्डर का, जो कि खुद एक टाइगर क्लैन के थे, उनका एसेंस ब्लड मिल गया था। इससे इसका स्ट्रेंथ काफी जल्दी बढ़ा था और वो जो भी एल्डर थे वो समसारा लेवल पर थे। पर ये बताता है कि मुझे पूरा इनहेरिटेंस नहीं मिल पाया था क्योंकि वहां पर एक और बंदा था, उसे लोग कहते हैं जू जोंग, और ये बंदा कमांडर है डीप लाइटनिंग माउंटेन का और वो भी टाइगर ट्राइब का ही। तो मुझे आधा एसेंस ब्लड ही मिला था, आधा उसने ले लिया था। और जाओयान कहता है उससे मैं जीत नहीं पाया था, उस समय मेरे पास उतना स्ट्रेंथ नहीं था, पर शायद अब मैं उससे फाइट कर सकता हूँ। अब लिंगडोंग पूछता है तो तुम डीप लाइटनिंग माउंटेन का वो जो डेमन जनरल है तुम उसके अंडर में काम करते हो? ये सुनकर के जाओयान कहता है मैं जा भी कैसे सकता था, मेरे पास इसेंस ब्लड था और हम टाइगर ट्राइब के ही हैं। हालांकि मैंने इस दौरान टाइगर ट्राइब के कुछ लोगों को ढूंढकर टाइगर डिवोरिंग आर्मी अपनी खुद की खड़ा कर ली। इवन वो जो डेमन जनरल जू जोंग है वो भी उन लोगों को चाहता है। और जाओयान का मकसद जो था वो लिंगडोंग समझ जाता है कि जू जोंग के पास जो आधा इसेंस ब्लड है वो भी जाओयान को चाहिए, कि मैंने उस चीज को ढूंढा था, ये बंदा तो बीच में आ गया था, अगर वो मुझे इसेंस ब्लड मिल जाए तो मैं परफेक्ट डेथ स्टेज पर जा सकता हूँ और उसके बाद हम सभी लौट सकते हैं युवान गेट उन लोगों को मारने के लिए। ये कहता है कि उस टाइम आप और सेकंड ब्रदर फाइट कर रहे थे उन युवान गेट के बंदों से और मैं एक बोझ बन के खड़ा था। लिंगडोंग कहता है तुम्हें मैंने बोझ कब कहा, पर फिर भी ये कहता है लेकिन मुझे आपका साथ देना है, साथ में फाइट करना है। अब उसके बाद लिंगडोंग पूछता है तो ये जो डेमन कमांडर जू जोंग है इसका स्ट्रेंथ क्या है, क्या ये समसारा लेवल पर जा चुका है? ये सुनकर के जाओयान कहते हैं वो पीक पर है फिलहाल, परफेक्ट डेथ स्टेज के, और कभी भी समसारा में जा सकता है। और जू जोंग के अंडर में मेरे अलावा आठ और जनरल्स हैं और सभी का स्ट्रेंथ मेंगशान के आसपास ही है। हालांकि जाओयान बताता है कि उनमें से कुछ जनरल्स मेरे साइड में हैं। उसके बाद ये जू जोंग के द्वारा बनाए गए ब्लैक सील्स को दिखाता है कि ये जो जू जोंग है काफी शातिर बंदा है, तो इसने हम सभी आठों नवों जनरल्स पर सील बना दिए हैं। लिंगडोंग अपने पावर से सील को टच करता है और कहता है ये तो डीप डार्क घोस्ट सील है, टेंशन मत लो, मैं इसे रिमूव कर सकता हूँ और वो बंदा जू जोंग उसे मरना ही चाहिए। जावियान कहता है मैं कब से प्लान कर रहा हूँ, आठ जनरल्स में से पांच तो मेरी तरफ हो चुके हैं, अब बस मैं मौका देख रहा था उसे मारने का। लिंगडोंग हैरान था कि जावियान का जो इंटेलिजेंस है वो इन सालों में बहुत ज्यादा बढ़ चुका था और ये बताता भी है कि अभी डीप लाइटनिंग माउंटेन कुछ एक दिनों में या महीनों में एनुअल गैदरिंग है, तो उसी टाइम मैं मारने को उसे सोच रहा था। और लिंगडोंग कहता है जो तुम्हारे पांच साथी हैं मैं उनका भी सील ब्रेक कर दूंगा। अब जायोयान कहता है जब मैं सभी चीज का प्रिपरेशन कर लूंगा तो आपको इन्फॉर्म कर दूंगा जब हम लाइटनिंग माउंटेन के लिए निकलेंगे, क्योंकि जू जोंग भी इस पर कई सारे अटैक्स किया था आधा एसेंस ब्लड के लिए, पर जाओयान काफी शातिर था तो ये हर बार बच जाता था। अब ये पूछता है कि लिटिल मार्टिन क्या उसका कुछ तुम्हारे पास पता है? तो जाओयान बताता है कि जब से हम आए हैं यहाँ पर मुझे उनसे कोई कांटेक्ट हुआ नहीं और मैं गया नहीं मार्टिन ट्राइब, नहीं तो मुझे मालूम है कि वो मेरा अच्छे से ख्याल रखते, पर मुझे खुद को और ज़्यादा ट्रेन करना था। हालांकि उस बैटल के बीच में सबसे ज़्यादा लॉस सेकंड ब्रदर को ही हुआ था, क्योंकि उन्होंने अपना जो क्लैन सिंबल इनहेरिटेंस था उसे भी इग्नाइट कर दिया था। लिंगडोंग भी समझ जाता है कि लिटिल मार्टिन की जो इंजरीज थी वो सबसे ज़्यादा थी। अब इसके पास वो ह्यूमन स्पिरिट कम्युनिकेटर था जो कि लिटिल मार्टिन ने एक टाइम इसे दिया था डाओ सेक्ट में। लिंगडोंग इसे एक्टिवेट करता है और इसमें से एक ब्लैक लाइट बाहर निकलता है। ये ब्लैक लाइट स्पेस में तो जाता है पर अचानक से फिर गायब हो जाता है। शायद इसका अब जो लिमिट था उतना ज़्यादा था नहीं। अब ये लिटिल मार्टिन रिसीव कर पाएगा कि नहीं अब उसके लक पे ऊपर डिपेंड करेगा। जाओयान कहता है क्यों ना आप मेरे साथ चलो फिलहाल, पर लिंगडोंग कहता है नहीं फिलहाल मैं नाइन टेल ट्राइब में रहूंगा और जब तुम वहां निकलोगे जूजोंग को मारने के लिए तो मुझे बुला लेना। और जाओयान भी कहता है कि नाइन टेल ट्राइब वाले इतने सिंपल है नहीं, ये पहले बहुत स्ट्रांग हुआ करते थे। लिंगडोंग स्माइल करता है क्योंकि पास्ट में नाइन टेल ट्राइब वो जो चार ग्रेट ओवरलॉर्ड्स हैं उनके कंपेयर का था, तो पंद्रह दिन बाद अब ये लोग मिलने वाले थे। और जाओयान यहाँ से निकल जाता है। आंटी जिन इस समय लिंगडोंग से बात करती है और जाओयान को भी सर करके बुलाती है। लिंगडोंग बोलता है इसकी कोई जरूरत नहीं है, और जाने से पहले जाओयान भी बोलता है अगर कभी भी आपको हमारी जरूरत पड़े तो आप आ सकते हो। अब आंटी जिन कुछ तो सोचती है और जिन किंग के सर पर अपना हाथ रखती है। अब इधर रात हो चुकी थी। लिंगडोंग अपने कमरे में था। ये अपने युवान पावर को डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल से जल्दी जल्दी रिकवर कर रहा था। रात के टाइम यहाँ पर जिन किंग आती है। लिंगडोंग से पूछता है क्या हुआ, पर जिन किंग कुछ बोलती नहीं है। शायद ये अपने मन में कुछ सोच रही थी, पर अचानक से दो तीन मिनट बाद ये रोने लगती है। लिंगडोंग इसे देखता है और स्माइल करता है और कहता है शायद तुम्हारी माँ ने तुम्हें मेरे पास भेजा है और शायद तुम्हारी माँ चाहती है कि तुम यहीं पर मेरे साथ रहो रात भर, मतलब तुम लोगों को हमारा प्रोटेक्शन चाहिए। जिन किंग कहती है मुझे मालूम है, पर हम अपने ट्राइब को प्रोटेक्ट करने के लिए मैं अपनी जिंदगी भी दे सकती हूँ, तो ये बॉडी क्या चीज़ है। लिंगडोंग इसे अब समझाता है। ये लड़की रो रही थी, ये भी समझ गई थी कि मुझे मालूम है कि ये सब ट्रिक्स आप पे काम नहीं करता है। लिंगडोंग इसके बाजू में आके बैठता है, फिर इसे बताता है तुम्हें मालूम है मैं ईस्टर्न जुआन रीजन की एक छोटे से गांव से आया हूँ, मैं इतना पावरफुल कैसे हुआ? क्योंकि मैं अपने पर रिलाई किया। तुम मान लो कि तुम्हें मेरा प्रोटेक्शन मिल जाएगा तुम्हारे ट्राइब को, पर क्या तुम लोग ग्रो कर पाओगे? फिर ये पूरी कहानी सुनाता कि मेरे फादर को कैसे एक बंदे ने क्रिपल कर दिया था, यानी लांगटियान वगैरह की स्टोरी, और मैं कैसे आगे बढ़ा। फिर तो तुम भी बढ़ सकती हो और तुम्हारा तो स्टार्टिंग पॉइंट वैसे भी अच्छा है, तुम खुद एक परफेक्ट लाइफ स्टेज के आसपास पहुंच चुकी हो इतनी कम एज में। और लिंगडोंग कहता है कि तुम्हारे पास पोटेंशियल है, तुम ग्रो कर सकती हो।
अब जाके इसे समझ में आता है। और जिन किंग कहती है कि इसीलिए आपको एल्डर सिस्टर जिन लियान भी काफी पसंद करती थी। लिंगडोंग हंसता है और कहता है कि मैं भी उसे उसे भी दोस्त मानता हूँ। जिनकिंग को समझ में आ चुका था कि हम खुद पे ही रिलाई करके स्ट्रांग बन सकते हैं। अब थोड़ी देर बाद ये यहाँ से चली जाती है। इसे जाने के बाद लिंगडोंग फील करता है कि इस लड़की के अंदर जो डर था अब शायद वो समाप्त हो चुका है, तो ये फ्यूचर में काफी अच्छा करेगी। रात में ये लड़की अपनी माँ के और एल्डर्स के पास जाती। आंटी जिन कहती कि मैंने तुम्हें क्या कहा था, तो ये समझाती कि मैंने वो मेथड ट्राई किया, पर ब्रदर लिंगडोंग थोड़े अलग है। अब ये कहती कि मुझे एंसेस्ट्रल सोल हॉल जाना है। तो एंसेस्ट्रल सोल हॉल जो जगह है वो नाइन टेल ट्राइब का इनहेरिटेंस वाली जगह है, मतलब जो इनके स्पिरिट गार्जियन रहती है वो वाली जगह है। ये कहती मुझे ट्राई करना है, पर आंटी जिन कहती तुम्हें मालूम है आज तक जो भी गया है वहां पर जाने के बाद मर जाता है, तो मैं अलाउ नहीं कर सकती। और ये कहती है कि मैं आखिरी हूँ, मुझे ट्राई कर लेने दीजिए। अब जो भी एल्डर्स थे वो जिन किंग की बात से सहमत थे और आंटी जिन को समझाते हैं कि क्या पता ये लड़की इनहेरिटेंस हासिल कर ही ले, तो इससे हम रोज रोज स्ट्रगल करने के बजाय दूसरे पर आश्रित रहने के बजाय खुद ही पहले जैसे हो जाएंगे। आंटी जिन अब फाइनली मान जाती है, पर ये कहती है अगर ये एक चीज याद रखना, तुम फेल हो गई तो इसके बाद नाइन टेल ट्राइब बचेगा ही नहीं। अब फाइनली सुबह होती है, यहाँ पर लिंगडोंग भी खड़ा था और इनसे पूछता है क्या मैं भी आपके इस एंसेस्ट्रल सोल हॉल में जा सकता हूँ। आंटी जिन कहती हैं थोड़ा कठिन तो है, डेंजरस है, पर जा सकते हो। तो लिंगडोंग बोलता है मैं भी जिन किंग के साथ जाऊंगा। तो दोपहर का समय हो चुका था और सभी एल्डर्स वगैरह और लोग यहाँ पर इकट्ठे थे। लिंगडोंग के अंदर से यान बोलता है कि वो जगह काफी खास है क्योंकि यान काफी पुराने जमाने के थे, तो उन्हें हर एक इन्फॉर्मेशन नॉर्मली पता रहता था। और यान ने इसको बताया था कि उस टाइम नाइन टेल ट्राइब में एक काफी खतरनाक वॉरियर थी और उस टाइम तो रिइंकार्नेशन लेवल के तीन लोग थे, वो भी पीक पर नाइन टेल ट्राइब के। लिंगडोंग चौंक जाता, भाई तीन रिइंकार्नेशन लेवल के बंदे। पर उस समय नाइन टेल ट्राइब ने एक भयंकर बैटल किया था यीमो से, और ये सभी लोग अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर दिए थे तीन यीमोस किंग को सप्रेस करने में। लिंगडोंग को समझ में आता कि ड्रैगन किंग किंग्जी भी शायद इन लोगों से मतलब कमजोर माने जा सकते हैं। और उसके बाद यान बोलते हैं उसी की बात से नाइन टेल ट्राइब का भी रिकवर नहीं कर पाया। और यान का कहना एक ही था कि एंसेस्ट्रल सोल हॉल में कुछ गड़बड़ी है, तो तुम्हें वहां पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो लिंगडोंग पूछता है कि क्लियर क्लियर बताओ। तो यान बताते हैं मैं तुम्हें एक और चीज बताता हूँ, जो नाइन टेल ट्राइब की एक एंसेस्टर थी शायद रिइंकार्नेशन लेवल पर, वो डिवोरिंग मास्टर के साथ प्यार में थी, तो तुम्हें वहां पर जाते ही कुछ कनेक्शन फील होगा क्योंकि तुम्हारे पास डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल है। अब लिंगडोंग समझ जाता है मतलब जो पहले वाले डिवोरिंग मास्टर थे शायद थोड़े रोमांटिक ज्यादा ही थे। और बात भी क्या थी कि नाइन टेल ट्राइब की जो वुमेन्स होती हैं वैसे भी काफी सुंदर होती हैं। अब आंटी जिन लिंगडोंग वगैरह को यहाँ का पोर्टल खोल देती हैं और जिंग जिन और लिंगडोंग इसमें एंटर कर जाते हैं। इसे खोलने के लिए नाइन टेल ट्राइब का वो ब्लड मेथड कुछ यूज करती हैं और शायद ये आखिरी मौका था। अगर नाइन टेल ट्राइब यहाँ पर नाकामयाब रहा तो इनका एक तरह से अस्तित्व ही खत्म है। दोनों गायब हो चुके थे, आंटी जिन और बाकी एल्डर अब उम्मीद लगा के बैठे थे। बाहर में यहाँ पर वो जो नाइन टेल फॉक्स का स्टैचू था उसमें एक अलग ही उदासी देखी जा सकती थी उसकी आंखों में। अंदर जाते ही लिंगडोंग एक पावरफुल स्पेशियल फ्लक्चुएशन फील करता है।
पर जिनकिंग के साथ क्या होता है, जब ये अंदर एंटर करती है तो अंदर से किसके आवाज़ आ रही थी जो कि एंशिएंट टाइम की कोई आवाज़ हो। अब लिंगडोंग जिनकिंग को फॉलो कर रहा था। थोड़ी देर में एक स्क्वायर के पास पहुंचते हैं और यहाँ पर एक स्टोन स्टैचू लिंगडोंग को दिखता है, ठीक स्क्वायर के बीच में, जो कि नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स का था। बाहर में जो ब्रॉन्ज स्टैचू था उससे एक कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्गर भी फील हो रहा था। जिनकिंग लिंगडोंग को बताती है कि यही है इन लोगों के एंसेस्टर और यहाँ पर इनका स्केलेटन भी था। मतलब ये स्टैचू कोई नॉर्मल स्टैचू नहीं था, ये इंसान का ही था, नाइन टेल फॉक्स का ही स्केलेटन फॉर्म में। अब लिंगडोंग ध्यान से देख रहा था और जो इसके एंसेस्टर ने जो पोस्चर लिया हुआ था, जिनकिंग भी सेम पोस्चर यूज करती है। अब ये जो नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स था, इसके आसपास एक ब्लड लाइट कंडेंस होना शुरू हो जाती है और तुरंत ही यहाँ पर एक लेडी प्रकट होती है, मतलब वो एंसेस्टर जिनकिंग इन्हें ग्रीट करती है। अब ये जो एंसेस्टर थी ये भी एक वुमेन थी, तो ये भी जिनकिंग को कहती तो मेरी ट्राइब मेंबर काफी लंबे समय के बाद कोई मेरा इनहेरिटेंस हासिल करने आ ही गया। जिनकिंग इनकी तरफ बढ़ने ही वाली थी, तभी पीछे से लिंगडोंग इसके हाथ को पकड़ लेता है। जिनकिंग को समझ में नहीं आता है, ये लिंगडोंग से कहती सर लिंगडोंग क्या बात है। लिंगडोंग फिलहाल इसे इग्नोर मारता है और वो जो इंचांटिंग वुमेन प्रकट हुई थी उनकी तरफ देखता है और सीधा कहता है कि आप नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स नहीं हो। जिनकिंग चौंक जाती है, अरे ये तो मेरी एंसेस्टर है, नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स ही है। पर लिंगडोंग इसे कुछ बोलता नहीं और इस स्पिरिट से पूछता है कि आप कौन हो। स्पिरिट भी देखती है और कहती है कि तुम भी हमारे नाइन टेल ट्राइब के नहीं हो, एक इंसान कैसे यहाँ पर प्रवेश कर गया। अब इधर लिंगडोंग जिनकिंग से कहते, एक चीज मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अब ध्यान से सुनो कि तुम्हारे कई सारे मेंबर्स यहाँ पर इनहेरिटेंस के लिए आए पर कोई वापस नहीं गया। तुम्हें समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि जो सामने है तुम्हारी एंसेस्टर नहीं है, ये कोई यीमो किंग है। जिनकिंग भी एंसेस्टर से पूछती है क्या ये सही कह रहे हैं। अब ये जो वुमेन थी लिंगडोंग की तरफ देखती और एक स्ट्रेंज स्माइल देती है कि तुम्हें कैसे पता चल गया, तुम हो कौन? दुनिया में बहुत कम ही लोग हैं जो मुझे इनिशियल डेथ स्टेज में होने के बावजूद सेंस कर पाए। लिंगडोंग हंसता है और कहता है मैं तुम्हारे यीमो किंग से फाइट कर चुका हूँ। ये वुमेन और भी ज्यादा हैरान हो जाती है कि ज्यादा बकवास मत करो, यीमो किंग के सामने एक इनिशियल डेथ स्टेज का बंदा। फिर ये बोलता है कि हमने तुम्हारी यीमो किंग को मारने के लिए हेवनली प्लेट यूज किया था। अब ये वुमेन जो कि पहले हंस रही थी अब शांत हो जाती है, फिर से कहती तुम हो कौन एग्जैक्टली। फिर ये कहती कोई बात नहीं, तुम यहाँ पर आ ही गए हो तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अब लिंगडोंग की तरफ एक पावरफुल लाइटनिंग ग्लो आगे बढ़ता है। लिंगडोंग भी अपने थंडर पावर को यूज करता है और इस लाइट को ब्लॉक कर देता है। वो मैंने ये हैरान थी कि ये स्ट्रेंथ इसे मैं पहचानती हूँ, लाइटनिंग तो तुम्हारे पास थंडरबोल्ट एंसेस्ट्रल सिंबल है। अब इसे समझ में आता है कि लिंगडोंग को कैसे पता है यीमोस के बारे में। फिर ये कहती है कि थंडरबोल्ट एंसेस्ट्रल सिंबल तो है तुम्हारे पास, पर तुम अभी भी काफी वीक हो, तो आज मैं तुम्हें फिनिश ही कर देती हूँ और थंडरबोल्ट एंसेस्ट्रल सिंबल भी इस दुनिया से गायब हो जाएगा। लिंगडोंग कहता लगता है तुम्हें पता नहीं है, तुम्हें क्या लगता है तुम भी एक यीमो किंग हो, अब तुम्हारा स्ट्रेंथ पहले से काफी गिर चुका है यहाँ पर सप्रेस होने के कारण। पर ये वुमेन मानती कहाँ है, ये एक तुरंत ही लिमिटलेस डेविल पिलर प्रिजन बनाती है, इसमें ब्लैक की मिक्स था और लिंगडोंग की तरफ इसे भेज देती है। पर लिंगडोंग तुरंत ही अपना डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल निकालता है और इस प्रिजन को तोड़ देता है। वुमेन और भी ज्यादा ये हैरान हो जाती है।
कि थंडरबोल्ट और डिवोरिंग एक ही बंदे के पास। अब लिंगडोंग के बॉडी से ब्लैक लाइट निकलती है और इस वुमेन का जो कॉन्सियसनेस था उसे ये खत्म करने लगता है। बेसिकली ये एक यिमो किंग नहीं थी, बल्कि तीनों यिमो किंग का कॉन्सियसनेस था, जो कि जो फॉक्स स्पिरिट थे उनके अंदर ये समा गया था। अब ये जो यिमो किंग थे तीनों मिक्स होके ये कहते हैं ये जो तुम्हारी एंसेस्टर थी फॉक्स, ये हम तीनों को एक साथ सप्रेस करना चाहती थी, ये तो इसी की बेवकूफ़ी थी। इधर पीछे खड़ी जू किंग थोड़ा रोने लगती है। अब इसे लगता है कि इसके ट्राइब की जो भी उम्मीदें हैं वो नाइनटेल अगर स्पिरिट फॉक्स मर गई होंगी तब तो पूरी तरह से खत्म। और ये यिमोस कहते हैं कि हम दस हजार साल से इस फॉक्स स्पिरिट में मिक्स हैं, तुम कुछ भी नहीं कर सकते और तुम अपने डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल से भी इसे प्योर नहीं कर पाओगे। जिनकिंग को लगता है कि मतलब अब इसे इनहेरिटेंस तो मिलेगा नहीं, तो आप इस जगह को ही डिस्ट्रॉय कर दीजिए। लिंगडोंग कहता है टेंशन मत लो, हालांकि मैं समझ रहा हूँ कि एंसेस्ट्रल सिंबल से ये प्योरिफिकेशन नहीं हो पाएगा, पर मेरे पास एक और मेथड है। अब अचानक यहाँ पर एक एंशिएंट स्टोन टैलिस्मैन लिंगडोंग के सामने प्रकट होता है। इसकी व्हाइट लाइट बाहर निकलती, तीनों यूमोस की जो कि एक ही फॉर्म में थे वो हैरान हो जाते हैं और एक ही साथ ये कहते हैं एंसेस्ट्रल स्टोन, डैम इट। इनको मालूम था कि एंसेस्ट्रल स्टोन इतना खतरनाक है क्योंकि डिवाइन रैंकिंग में सेकंड नंबर पर है, ये किसी भी यिमोस किंग को किंग को प्योरीफाई कर सकता है। अब लिंगडोंग कई सारे हैंड सील्स बनाता है और ये जो ब्लैक कीज थी फॉक्स स्पिरिट के अंदर इसे अब प्योरीफाई करने लगता है और इस टेक्निक को कहते हैं ancestral soul divine purification formation. अब ये जो वुमेन थी यूमोस किंग के फॉर्म में यहाँ से भागने को देखती, पर लिंगडोंग इसे भागने का मौका देता ही नहीं है। ये चीख से चिल्लाते रह जाती है और फाइनली पूरी तरह से गायब हो जाती है। पर यहाँ पर अभी भी वो फॉक्स स्पिरिट थी जो कि अब अपने नेचुरल यानी प्योर फॉर्म में आ चुकी थी। जिनकिंग देख रही थी, अब ये देखती है ये बेविचिंग वुमेन की तरफ जो कि सच में काफी सुंदर थी, इनके एंसेस्टर। लिंगडोंग बताता है कि अब ये प्योरीफाई हो चुकी हैं यानी पहले जैसी। जिन किंग इन्हें फिर से एंसेस्टर बुलाती ये फिर से बोलती है तो फाइनली मेरे ट्राइब मेंबर आ ही चुके हैं। अब ये उसके बाद पूरी कहानियां सुनाती है कि पास्ट में उस टाइम क्या हुआ था, ये मेरी ही गलती थी, मैंने तीन यूमोस किंग को एक साथ सप्रेस करने का कोशिश किया और अपना डेमोनिक स्पिरिट का पावर ही यूज कर दिया था, जिसके वजह से हमारे ट्राइब के लोग फिर उसके बाद उस पावर को यूज ही नहीं कर पाते थे, तो हमारा क्लैन डिक्लाइन कर गया था। पर कोई बात नहीं, अब मैं तुम्हें ये पावर दूंगी, इनहेरिटेंस दूंगी। अभी लिंगडोंग को देखती इसके डिवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल को जो कि अभी भी हवा में उड़ रहा था, और इनका एक्सप्रेशन थोड़ा सा बदल जाता है। फिर ये बोलती ये तुम्हारा पहला वाला मालिक यानी Devouring मास्टर, उसी के साथ तो मैं ट्रैवल करती थी और यूमोस के जगह में वो घुस जाता था। अब ये कहती है इनहेरिटेंस जल्दी से ले लो क्योंकि शायद इनके पास अब टाइम उतना ज्यादा था नहीं। जिन किंग इस समय लिंगडोंग को thanks बोलते और कहती है आपको कभी भी जरूरत पड़े हमारा नाइन टेल ट्राइब फ्यूचर में आपके लिए खड़ा रहेगा। और वो वाला पोजीशन में ये इसे रेस्पेक्ट देती जो कि नाइन टेल ट्राइब का सबसे खतरनाक पोजीशन यानी कि जो डीप रेस्पेक्ट दिया जाता है वैसा। लिंगडोंग को ये चीज पता नहीं था। बेसिकली ये लिंगडोंग को अपना मास्टर मान चुकी थी और ऐसा चीज दोबारा हुआ था। पहले जब Devouring मास्टर थे तो ये जो एंसेस्टर थी नाइन टेल ट्राइब की, उन्होंने भी सेम वैसा ही किया था, पर ये कुछ बताती नहीं है। नाइन टेल फॉक्स स्पिरिट एक चीज तो देखती कि ये लड़की जो जिन किंग है ये सच में काफी टैलेंटेड है, पर ये जिन किंग से कहती है ये प्रोसेस थोड़ा लंबा चलेगा, तुम्हें पेन भी होगा, क्या तुम तैयार हो? जिन किंग एकदम दृढ़ निश्चय के साथ खड़ी थी। अब यहाँ पर एक बोन पूल था जिसमें ये एंटर कर जाती है और जाते जाते ये कहती है कि सर लिंगडोंग अब मैं आप पर बर्डन नहीं रहूंगी, जब टाइम आएगा तो मैं जरूर वापस आऊंगी। लिंगडोंग काफी खुश था कि चलो इसी बहाने नाइन टेल ट्राइब अब फिर से पहले जैसा स्ट्रांग हो जाएगा। अब ये वोमेन यानी फॉक्स स्पिरिट लिंगडोंग से कहती तो तुम्हारा नाम लिंगडोंग है। लिंगडोंग हाँ में सर हिलाता है। फिर ये कहती है क्या तुम्हें डेवोरिंग मास्टर का इनहेरिटेंस चाहिए? लिंगडोंग कहता है आप क्या कह रही हो, इसको कुछ समझ में नहीं आता है, पर ये बहुत ज्यादा आश्चर्यचकित होता है। इसको मालूम था कि अगर डेवोरिंग मास्टर का इनहेरिटेंस मिल गया इसे तो ये आराम से समसारा या उससे भी ऊपर जा सकता था। फिर ये सोचता तो क्या डिवोरिंग मास्टर भी रिनकारनेशन पर नहीं पहुंचे थे? मतलब रिनकारनेशन में पहुंचने के बाद क्या उनका पुनर्जन्म नहीं हुआ, जैसे कि यिंग हुआन वान यानी आइस मास्टर का हुआ है? फिर ये बताती है कि तुम समझे नहीं, डेवोरिंग मास्टर उस टाइम जब वो रिनकारनेशन पर थे तो यिमोस का जो अटैक था बाकी भी आठ मास्टर्स को मार सकता था साथ, तो उन्होंने अपना रिनकारनेशन पावर को इग्नाइट कर दिया था और सबको प्रोटेक्ट करने के चक्कर में मारे गए। नहीं तो अगर वो ऐसा नहीं किए होते तो इवन आइस मास्टर भी दोबारा रिनकारनेट नहीं हो पाती, क्योंकि उस समय तक सिंबल एंसेस्टर भी मारे जा चुके थे, यानी उन्होंने अपना रिनकारनेशन पावर इग्नाइट कर दिया था और जो लास्ट बीट ऑफ पावर था सिंबल मास्टर का उन्होंने आइस मास्टर को दे दिया था। तो सिंबल मास्टर के जो आठों डिसाइपल थे उनमें सबसे ज्यादा टैलेंटेड आइस मास्टर थे, उसके बाद डेवोरिंग मास्टर ही थे। डेवोरिंग मास्टर ने कितने बार भी ट्राई किया वो आइस मास्टर को हरा नहीं पाए थे। तो इसलिए ये कहती है कि अगर कोई इस दुनिया में जो कि सेकंड सिंबल एंसेस्टर बन सकता है तो वो आइस मास्टर ही है। अब इसे याद आती हुआन वान की, जो कि इसके लिए जिथर बजाया करती थी। क्या वो सच में आइस मास्टर बन के पहले जैसी नहीं रहेगी? चुलबुली खेलती हुई नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स देख रही थी कि ये बंदा किसी ख्यालों में खो गया है। अब लिंगडोंग पूछता है तो बाकी सेवन मास्टर के साथ क्या हुआ? अब इसे याद आता है कि केओटिक डेमन सी में जब ये गया था तो एक नीचे में फ्लेम मास्टर इसे मिले थे जो कि शायद सो रहे थे मैग्मा वर्ल्ड में, मतलब फ्लेम मास्टर शायद अभी भी जिंदा है। फिर केओस टावर के अंदर जब ये गया था तो वहां पर केओस मास्टर भी एक मतलब सोए हुए कंडीशन में थे, मतलब बाकी शायद सातों मास्टर जिंदा है, बस डिवोरिंग मास्टर उन्होंने सभी को प्रोटेक्ट करने के चक्कर में अपनी कुर्बानी दे दी थी। नाइन टेल फॉक्स भी इस समय थोड़ा उदासी में थी, शायद ये उनको भी पसंद करती थी। और ये लिंगडोंग से कहती तो अगर तुम्हें डेवोरिंग मास्टर का इनहेरिटेंस मिल गया मतलब तुम उनके सक्सेसर बन गए, क्योंकि तुम्हारे पास वैसे भी डेवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल है, पर उनका इनहेरिटेंस हासिल करना इतना आसान नहीं है। वो आदमी बहुत जिद्दी था, जब तक कि कोई बंदा उससे भी बड़ा जिद्दी ना हो वो उसे अपना इनहेरिटेंस देगा ही नहीं। और उसका जो इनहेरिटेंस है वो डेमन रीजन में ही कहीं है और उस जगह को कहा जाता है डिवोरिंग डिवाइन पैलेस, पर वो कहाँ पर है उसे ढूंढना शायद मुश्किल है। एक अलग स्पेस में है वो, ऐसा बताती है, पर बीच बीच में वो बाहर आते रहता है, वो जो लोकेशन है, तो तुम्हें कभी ना कभी उसका क्लूज मिल जाएगा जब तुम्हारा समय करीब होगा। अब ये पूछता है तो डेवोरिंग मास्टर से रिलेटेड ये डेवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल तो हो गया, बाकी कुछ है? तो ये अभी सोच ही रही थी, पर लिंगडोंग इन्हें स्काई डेवोरिंग कॉर्प्स निकाल के दिखाता है। इसे देखते ही लिंगडोंग मतलब जब ये दिखाता है तो नाइन टेल फॉक्स स्पिरिट थोड़े समय के लिए एब्सेंट माइंडेड हो जाती है। फिर ये कहते हैं मुझे लगा नहीं था कि ये स्काई डेवोरिंग कॉर्प्स इतना ज़्यादा डैमेज हो जाएगा। फिर ये बताती है कि पास्ट में मेरे पास भी हमेशा एक स्काई डेवोरिंग कॉर्प्स रहता था, उस डेवोरिंग मास्टर ने मेरे प्रोटेक्शन के लिए दिया था। लिंगडोंग समझ, समझते जा रहा था, मतलब डेवोरिंग मास्टर और ये जो नाइन टेल फॉक्स स्पिरिट है इनका रिलेशन काफ़ी अच्छा रहा होगा, अच्छा मतलब शायद रोमांटिक रहा होगा। अब ये बोलती हैं कि इस डेवोरिंग कॉर्प्स को मैं पूरी तरह से तो रिकवर नहीं कर सकती, पर इसके स्ट्रेंथ को थोड़ा बहुत रिकवर किया जा सकता है। इवन ये रिनकारनेशन लेवल के बंदों का भी अटैक संभाल पाएगा फिर। अगर मैं डेवोरिंग मास्टर होती तो इसको कंप्लीटली रिकवर कर पाती। अब ये लिंगडोंग से कहती है, अपना डेवोरिंग एंसेस्ट्रल सिंबल दो। लिंगडोंग इन्हें दे देता है। अब ये इसके पावर को यूज करती है और स्काई डेवोरिंग कॉप्स को रिकवर करने लगती है। लिंगडोंग हैरान था, नाइन टेल स्पिरिट फॉक्स का स्ट्रेंथ सच में काफी पावरफुल था। हालांकि इसे रिकवर करने इनकी भी स्पिरिट काफी ज्यादा एग्जॉस्ट हो जाती है। अब ये बोलती है फिलहाल ये परफेक्ट डेथ स्टेज के बंदे को संभाल सकता है, इवन समसारा लेवल को। ये बोलती है इससे ज्यादा फिलहाल मैं कर नहीं पाऊंगी इसे रिकवर। लिंगडोंग खुश हो जाता है कि इतना भी काफी है, अब इससे ये डेमन रीजन में थोड़ा प्रोटेक्टेड रहेगा। उसके बाद ये पूछता है तो जिन किंग को इनहेरिटेंस हासिल करने में कितना टाइम लगेगा, तो ये बोलती है दो साल के आसपास तो लग ही जाएगा। अब लिंगडोंग बोलता है ठीक है फिर मैं वापस जा रहा हूँ और बाकी जो ट्राइब के लोग हैं उन्हें इन्फॉर्म कर दूंगा। लिंगडोंग इन्हें ग्रीट करता है और यहाँ से बाहर निकल जाता है स्पेशियल वॉर्टेक्स के थ्रू। बाहर आते समय ये कहता है उम्मीद है कि तुम्हें इनहेरिटेंस मिल जाएगा। इधर बाहर का सीन दिखाया जाता है। लिंगडोंग और जिन किंग को गए हुए काफी समय हो चुका था, तो बाकी लोग थोड़े टेंशन में थे, आंटी जिन खास करके। इनको उम्मीद थी कि अदर जिन, अगर जिन किंग को इनहेरिटेंस मिल गया तो इनके दिन वापस आ सकते थे पहले जैसे, और ये किसी पर बर्डन नहीं रहेंगे, किसी के भरोसे नहीं रहेंगे। अब यहाँ पर फ्लक्चुएशन होता है और लिंगडोंग फाइनली बाहर आ जाता है। आंटी जिन इसे देखकर और ज्यादा चिंतित हो जाती है, पर लिंगडोंग कहता है टेंशन मत लीजिए, आपका नाइन ट्रेल ट्राइब फिर से पहले जैसा राइज करेगा। ये समझ जाती है कि जिन किंग को इनहेरिटेंस मिल रहा है और लिंगडोंग इन्हें पूरी बातें बता देता है। अब ये लोग वही बोलते हैं कि आप जब भी बोल हम आपको फॉलो करेंगे, आपका हमारे पर बहुत बड़ा उपकार है। लिंगडोंग आंटी जिन से कहता है कि आप अपने फॉर्मेशन एक्टिवेट कर लो और अपने ट्राइब को स्ट्रॉन्ग करने पर फोकस करो। लिंगडोंग जानता था शायद अगली बार जब ये आएगा तो नाइन टेल ट्राइब काफी स्ट्रांग हो चुका रहेगा। हालांकि पीक पावर तक इन लोगों को जाने में यानी रिइंकार्नेशन में अभी भी शायद टाइम लगेगा। और इस एरिया जो एंसेस्ट्रल टावर था इनका, इनको ये लोग हाइड कर देते हैं। अब लिंगडोंग इन लोगों से कहता है कि फिर मैं भी अब यहाँ से निकल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर अब टाइगर डिवोरिंग आर्मी आ चुकी थी। आंटी जिन देखती ये नहीं चाहती कि लिंगडोंग जाए, पर इन्हें मालूम था इसे जाना ही पड़ेगा। सभी लोग लिंगडोंग को एक इमोशनल विदाई देते हैं। तो भाइयों स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर शाम में एक नए Video के साथ। और हाँ, इसके बाद कौन सी सीरीज शुरू करनी है उसको भी आप कमेंट में लिख देना, क्योंकि मुझे लगता है इसे ख़त्म करने में पंद्रह दिन ज़्यादा से ज़्यादा लगेंगे, पंद्रह से अठारह दिन। तो जो भी नया सीरीज शुरू करना होना करना होगा आप बता दोगे तो मैं उसे थोड़ा देख लूँगा। और सभी को रामनवमी की शुभकामनाएं।